हे गाइस, देखो Retail investor के साथ हुआ एक बहुत बड़ा धोखा। मतलब ये क्या है कि इस तरीके के मतलब बहुत सारे फ्रॉड होते हैं और Retail investors को ज़्यादातर पता भी नहीं चलता। आपने ये मूवी तो देखा ही होगा, मुन्ना भाई एमबीबीएस सर्किट जिसको बोला जाता है, ठीक है। तो इनके ऊपर एक आरोप लगा है, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि भाई इस इंसान ने ऐसा किया वैसा किया करके, तो एक आरोप लगा है वो सेबी की तरफ से लगाया गया है और इनको जो है सात आठ साल के लिए Market से बाहर निकाल दिया गया है। इनको निकाला गया है, इनके वाइफ को निकाला गया है, तो इनके मतलब फैमिली मेम्बर को निकाल दिया गया है स्टॉक Market से बाहर। ये Market में कुछ नहीं कर सकते, पहली चीज़। दूसरी चीज़, करोड़ों का मतलब बहुत बड़ा अमाउंट मतलब इनके ऊपर जो है आ, क्या बोलते हैं वो पेनल्टी लगाया गया है कि इतना पैसा जो है सेबी को अब इनको देना पड़ेगा। तो सबसे पहले बताता हूँ, देखो कुछ ऐसे स्टॉक होते हैं जो मतलब बहुत कम समय में बहुत बड़ा रिटर्न दे देते हैं, हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दे देते हैं। ऐसे स्टॉक देख लीजिए, बिल्कुल दो हज़ार, तीन हज़ार परसेंट तक का रिटर्न निकाल के देते हैं और मतलब ये एक रुपये का वैल्यू भी नहीं रहता ये सारे स्टॉक्स का, और चालीस, पचास, सौ रुपये में ये चले जाते हैं, चले जाते हैं ठीक है, लेकिन उसी प्राइस से उसी लेवल से ये गिरते हुए नजर आते हैं। और अगर आप देखोगे तो एटी परसेंट तक का तो नुकसान अभी तक हो चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से क्या होता है कि स्टॉक अगर क्रैश होते हैं तो जो छोटे निवेशक होते हैं उनको बहुत हेवी नुकसान होता है। हो, नुकसान क्या मतलब एक तरीके से समझो कि ट्रैप होता है, फंस जाते हैं, पंप एंड डंप वाला ये चीज़ें होता है। तो क्या हुआ, कैसे हुआ, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर मैं आपको बताते हुए नजर आऊँगा। देखो यहाँ पर सेबी की तरफ से बताया गया है, सेबी ने SEBI crack down on stock manipulation, manipulate किया जाता है, जैसे ये चाहते हैं उस तरीके से उस स्टॉक को नचाते हैं अपने हिसाब से। इसमें कुछ यूट्यूबर भी शामिल है, यूट्यूबर जो वीडियो बनाते हैं, बहुत सारे लोग वीडियो बनाते हैं जिनके व्यूज़ काफ़ी ज़्यादा जाते हैं, तो वो चीज़ों को इस तरीके से कर सकते हैं। मतलब समझो कि एक किसी भी तरीके से फेक न्यूज़ फैला दिया गया छोटी कंपनियों पे, तो वो अपने हिसाब से वो वॉल्यूम क्रिएट कर सकता है उस स्टॉक में अपने हिसाब से। तो कुछ यूट्यूबर भी होते हैं जो मतलब कुछ लोगों को साथ देते हैं। और यहाँ पर जो नाम दिया गया है, बैन किया गया है, अरशद वारस वारसी, अरशद वारसी, ये जो मैंने आपको बताया ना मुन्ना भाई एमबीबीएस में आप लोगों ने जो एक्टर को देखा था, अभी जो मैंने आपको दिखाया वहाँ पर, और भी बहुत सारे अदर हैं यहाँ पर, और भी बहुत सारे सिक्योरिटी Market से, और इनके साथ भी बहुत सारे लोग हैं। ऐसा नहीं है कि ये इंसान अकेला है करके, मेंबर है, टीम है, और मतलब बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने साथ दिया होगा। यहाँ पर देखिए सभी लोगों को बताया गया, Market रेगुलेटर, ठीक है, Market रेगुलेटर बार्ड, मतलब इनको मतलब बैन किया गया, हटाया गया, मतलब रोका गया है एक तरीके से, इंक्लूडिंग एक्टर आपको बताया जाए, जो अरशद मैंने आपको बताया, इनकी वाइफ जी आपको बताया, इनकी वाइफ जी हैं, और भी मतलब इनके साथ जो मेंबर हैं उन सभी लोगों को, मारिया, इन सभी लोगों को, और प्रमोटर्स भी यहाँ पर आपको बताया जा रहा, ये सभी लोगों को ब्रोड देख सकते हो यहाँ पर बताया जा रहा है साधना ब्रॉडकास्ट, जो मैंने अभी अभी आपको कंपनी दिखाया ना, साधना ब्रॉड ब्रॉडकास्ट जो दिखा ना, अभी एक रुपये समथिंग के बाजू में था और कहाँ फोर्टी रुपीज़ पे चला गया था, एटी परसेंट गिरा हुआ था वही स्टॉक। तो इन सभी लोगों को Market से बैन किया गया। कुछ यूट्यूबर भी थे जो इनके साथ दे रहे थे, और ये सब लोग मिलके कर क्या रहे थे यहाँ पर, पहले मैं आपको समझा देता हूँ। ये लोग क्या कर रहे थे कि कंपनी मतलब अभी 40 करोड़ या 50 करोड़ के समथिंग में है। कंपनी पहले बहुत छोटी थी, बहुत छोटी का मतलब कंपनी पहले बहुत छोटी होगी, दो तीन हज़ार परसेंट के ऊपर चली गई थी। तो हुआ क्या, इन लोगों ने देखा कि छोटी कंपनी है, इन लोग आपस में सब लोग मिल गए और मिलने के बाद इन्होंने क्या किया कि एक तरीके से आर्टिफिशियल वॉल्यूम क्रिएट किया गया। आर्टिफिशियल वॉल्यूम का मतलब एक बनावटी, जो चीज़ है नहीं उसको दिखाया गया। देखो उन्होंने क्या किया, बोला कि ये जो स्टॉक है ना, ये जो स्टॉक है ना, ये स्टॉक को यहाँ से कॉन्ट्रैक्ट मिलने वाला है, ये स्टॉक को यहाँ तक जा सकता है, वो हो सकता है, ऐसा हो सकता है, इस तरीके से पूरा उन लोगों ने खबर फैला दिया। कंपनी छोटी थी, लोगों ने भरोसा कर लिया और लोगों ने खरीदा। तो स्टॉक का इन्होंने पहले से ही खरीद के रखा हुआ था और सेबी ने इनके कॉल्स रिकॉर्ड भी देखे हैं, कॉल्स रिकॉर्ड दिखा गया ये दोनों को, और कॉल्स रिकॉर्ड के जरिए इनके पास एविडेंस आया है और जो इनके डीमेट अकाउंट में जो भी मतलब ये क्या बोलते हैं, जो बाय एंड सेल हुआ है, उनसे भी पता चला है कि ये खबर इन्हीं लोगों ने दिया है, लेकिन खबर देने से कुछ दिन पहले ही इन लोगों ने ये स्टॉक को खरीद लिया था, सभी लोगों ने खरीदा था, ठीक है। ये एक सी एन बी सी आवाज़ में भी हुआ था ना, हेमंत घई करके, तो उन्होंने उन्होंने भी और उन, उनकी वाइफ जी ने क्या किया था कि दोनों ने स्टॉक को पहले से खरीद लिया था और उनके बाद इन्होंने खबर फैलाना स्टार्ट किया, स्टॉक बहुत ऊपर गया, बहुत ऊपर गया, बहुत ऊपर गया, और उनके बाद इन्होंने क्या किया कि बेच दिया, ऊपर में स्टॉक को बेच दिया और स्टॉक वहाँ से गिरना स्टार्ट कर दिया, गिरना स्टार्ट कर दिया। तो ये सारी चीज़ क्या आता है कि सेबी पकड़ लेती है, कुछ भी कहीं पर भी ये होता है तो सेबी ने पकड़ लिया और इसके वजह से क्या होता है कि छोटे इन्वेस्टर्स जो होते हैं वो ऊपर में ख़रीद लेते हैं, क्योंकि ये लोग अच्छी अच्छी बड़े बड़े लोग हैं ना, ये लोग तो अच्छी अच्छी खबर फैला रहे हैं, तो ऊपर में ये लोग बेच देते हैं और फिर लोअर सर्किट से इनको नुकसान होना स्टार्ट हो जाता है। देख लीजिए मैंने आपको बताया क्या Market किसको बोला जाता है, एक बायर रेडी होना चाहिए और एक सेलर रेडी होना चाहिए एक चीज़ को एक्सचेंज करने के लिए, कोई भी स्टॉक हो, इसी को तो Market बोला जाता है। अगर कोई चीज़ है किसी के पास, मान लेते किसी का घर में फ्रीज़ है, अब वो बेचना नहीं चाहता, वो बेचना नहीं चाहता, तो आप खरीद सकते हो क्या? नहीं खरीद सकते हो। Market में बहुत सारे दुकानें जो फ्रिज अवेलेबल है, आप जाके उसको खरीदोगे तो बोलेगा कि हाँ भाई ले लो, उसको Market बोला जाता। तो इस वजह से बायर और सेलर दोनों रेडी होने चाहिए चीज़ों को खरीदने के लिए। जो प्रमोटर्स है वो भी मतलब इस तरीके के चीज़ों में कभी-कभी शामिल होते हैं, क्योंकि उनको भी बेनिफिट चाहिए होता है। ये लोगों ने जो भी मिसलीडिंग वीडियो अपलोड किया था, जो भी यूट्यूब में अपलोड किया था, उनके वजह से इनको जो है 41.85 करोड़ का बेनिफिट हुआ था। सोचिए 41.85 मतलब अब जैसे कि बॉलीवुड कोई मूवी बनता है तो आजकल के डेट में शाहरुख खान, सलमान खान या आमिर खान लोग हैं, ये लोग क्या होता है 50 करोड़ से 100 करोड़ तक चार्ज करते हैं ये लोग एक मूवी बनाने के लिए, अगर वो मान लेते हैं बहुत अच्छा हिट विट कर देता है तो। और ये जो छोटे-छोटे ये जो होते हैं, जो एक्टर होते हैं, इनको मतलब 10 करोड़, 5 करोड़ या इस तरीके का कुछ प्राइस होता है। लेकिन भाई 5-10 करोड़ की जगह इनको 50 करोड़ का बेनिफिट हो रहा है, वो भी एक मूवी मिलना बहुत मुश्किल हो रहा है आजकल के डेट में, है कि बहुत सारे एक्टर आ चुके हैं तो बिल्कुल मिल नहीं रहा। तो उनके जगह पर अगर इनको इस तरीके से बेनिफिट हो रहा है तो भाई ये बहुत बड़ा गेन है उनके सामने। तो इस तरीके का उन्होंने एक तरीके से मतलब काफ़ी ज़्यादा पैसा इन्होंने इन लोगों ने बनाया है यहाँ पर। जो एक्टर मैंने आपको बताया अरशद जी ने, तो उन्होंने यहाँ पर 29.43 लाख रुपीज़ उन्होंने बनाया, ठीक है। और उनकी जो वाइफ है उन्होंने 37.56 लाख उन्होंने भी बनाया। सब लोगों ने पैसा बनाया, ऐसा नहीं है कि मतलब नुकसान हुआ है किसी को।
अब बहुत सारे लोग इंतज़ार कर रहे होंगे कि भाई ये बताओ कौन सा वो यूट्यूब चैनल है जिन्होंने ऐसा किया जिनसे हमें बच के रहना चाहिए, है कि नहीं? बिल्कुल बच के रहना चाहिए। तो कौन सा यूट्यूब चैनल है उनका नाम भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि टू यूट्यूब चैनल थे यहाँ पर, द एडवाइज़र करके बताया जा रहा था, ऐसा कुछ था, और मनी वाइज था। ये दो यूट्यूब चैनल थे, दोनों ने इस तरीके के बहुत सारे मतलब जो है गलत खबर फैलाए गए हैं, जो कि मतलब इलीगल गेन इन्होंने जो किया, गलत खबर फैलाया पहले इन्होंने पूरी तरीके से ज़ोर शोर से, और उसके बाद जो है कुछ लोगों ने लगा कि भाई ये गलत है तो सेबी ने इसको जांच किया, पकड़ा और ये दोनों चैनल को समझो कि एक तरीके से बैन कर दिया, हटा दिया। तो ये दो यूट्यूब चैनल थे, अगर आप यूट्यूब में अगर आप देखोगे तो पता चल जाएगा, यूट्यूब में अगर आप सर्च करोगे तो। और इन ये लोग इस तरीके से ये खबर को फैला रहे थे, इस तरीके से ये लोग खबर को फैला रहे थे कि उनको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करके दिखाया जा रहा था और इनको जो मतलब समझिए कि एक बहुत बड़ा गेन देखने को मिलने वाला था। इस तरीके से वो बढ़ चढ़ के चीज़ों को बोल रहे थे, जो भी मतलब गलत था उसको सही करके बोल रहे थे, पूरी तरीके से लोगों को, पब्लिक को गलत बोल रहे थे और काफ़ी अच्छा उन लोगों ने प्रॉफिट किया। इसके वजह से क्या होता है कि प्राइस वॉल्यूम में ये सारी चीज़ों में तेज़ी देखने को मिलता है और उसके बाद फ्रॉड होता है और छोटे निवेशक यहाँ पर फंस जाते हैं। तो ये था वो सारी चीज़ जिसके वजह से मतलब देखो कि ये सारी चीज़ें जो है अब पकड़ा गया है। पहली चीज़ मैं आपको बोलूँगा, इतनी छोटी कंपनी पे पैसा मत लगाओ जो कि बहुत छोटी कंपनी है। दूसरी चीज़, बिना खुद का रिसर्च किए मत लगाओ, केवल स्टॉक का प्राइस भाग रहा है इस वजह से आप पैसा लगा रहे हो तो आप फंस जाओगे, बहुत बुरी तरीके से फंस जाओगे। याद रखिएगा, स्टॉक जब गिरता है तो ख़रीदना चाहिए, भागता है तो क्या करना चाहिए, बेचना चाहिए करके। और उस और तीसरी चीज़ मैं आपको बोलूँगा कि छोटी कंपनी में पैसा लगाओ, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप किसी भी स्टॉक में पैसा लगा सकते हो, आपकी मर्जी है। लेकिन कंपनी का जो लेवल है उसके हिसाब से पैसा लगाओ। जो बड़ी कंपनी है उसमें बड़ा पैसा, जो छोटी कंपनी है उसमें छोटा पैसा। आप झालमुड़ी के पास जाते हो या को, कोई भी छोटा मोटा चाय, आप जब चाय पीने जाते हो तो पाँच करोड़ का चाय पी जाते होगे, आप लोग अमीर हो। अब लोग बोलेंगे नहीं भाई हम तो गरीब लोग हैं, हम तो पाँच रुपये का भी चाय नहीं पीते हैं। तो फिर समझने की कोशिश कीजिए, कुछ लोग हैं जो करोड़ रुपए पे करने के लिए तैयार है केवल चाय पीने के लिए, तो उसकी लेवल अलग है, आपका लेवल अलग है, है कि नहीं है? आपके लिए पाँच रुपये भी बहुत है, तो आपको पता है कि इस चाय की कीमत क्या है, पाँच रुपये है, दस रुपये है, तो मैं इसको क्यों दूंगा ज़्यादा पैसा। तो उसी तरीके से स्टॉक Market में भी होता है, जिसकी कीमत जितना हो उतना ही पैसा लगाना चाहिए। छोटा स्टॉक है तो छोटा पैसा, बड़ा स्टॉक है तो बड़ा पैसा, ठीक है। और अगर स्टॉक Market में नहीं हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में।